उत्तर प्रदेश के सफर पर आपने मुझे लगातार देखा पिछले कई दिनों से, यूं कह लें एक महीने से ज्यादा हम उत्तर प्रदेश इस देश के सबसे बड़े सियासी सूबे को कवर किए, लेकिन अब हमें लगा कि अगर इस देश के और खास तौर पर उत्तर भारत के राजनीतिक मिजाज को समझना है तो सिर्फ उत्तर प्रदेश से काम नहीं चलेगा, आपको बिहार भी आना होगा। इस देश के दो ही राज्य ऐसे हैं जो सात चरणों में जहां पर लोकसभा का चुनाव हो रहा है, जहां सात चरणों पर मतदान हो रहा है, और आज जब इस देश में तीसरे चरण की वोटिंग हो रही है, एक अपील के साथ इस चर्चा की शुरुआत करते हैं कि अगर आप उन इलाकों से संबंध रखते हैं जहां पर आज तीसरे चरण का मतदान है और अगर आपने अब तक वोट नहीं किया तो घर से निकलिए, वोट करिए, वरना ढेर सारे मुद्दों की बात मुद्दों पर रह जाएगी। इतने अच्छे से खड़े हो हाथ वाथ बांध कर, इतने अच्छे से ही मुद्दा सोच लिया दिमाग में?
जी जी बिल्कुल।
क्या नाम है दोस्त?
श्याम कुमार नाम पड़ेगा, मैं यहीं का निवासी हूँ।
श्याम, सारण में हम हैं, ठीक है, हम बताना भूल गए थे कि भाई बिहार में एंट्री की उत्तर प्रदेश घूमने के बाद यहीं के निवासी हो।
जी।
एक बात सच सच बताना, मुद्दों पर वोट करता है आदमी, समीकरण पर वोट करता है आदमी, कि नेता देखता है?
बिहार की जो राजनीति है अभी की, लोगों को इतना गुमराह कर दिया गया है कि लोग अपने मुद्दों से हट गए हैं। वास्तविक रूप से हम सभी जानते हैं कि बिहार की जो शिक्षा की स्थिति है, यहाँ शिक्षा का जो स्तर है वो बहुत निम्न स्तर का है, जिससे लोगों को ये क्लियर पता ही नहीं चलता कि हमको मुद्दे क्या है हमारी और हमको किस मुद्दों पे वोट करनी चाहिए। क्योंकि मैं पढ़ा लिखा हूँ इसलिए मैं जानता हूँ कि सिर्फ नाम की राजनीति से, सिर्फ नाम पर हमें वोट नहीं करना चाहिए। और इस बार हम मुद्दों को लेकर के वोट करने वाले हैं। हमारे जितने भी युवा साथी है, लगातार बात होते रहती है, तो ये पूरा क्लियर है कि जो भी युवा है वो अपने फ्यूचर के लिए, अपने भविष्य के लिए और मुद्दों के लिए इस बार वोट करेंगे। नाम की राजनीति बिल्कुल नहीं होगी। हम नेम और फेम पे नहीं जाएंगे, हमको मुद्दे से मतलब है, हमको काम से मतलब है, अपने भविष्य से मतलब है।
बहुत सुंदर बात है, पर एक बात बताओ, जब आप ये कहते हो कि मुद्दों से मतलब है, युवा का मुद्दा है क्या बिहार में?
पहला, युवा का सबसे पहला मुद्दा है, युवाओं को रोजगार चाहिए, युवाओं को शिक्षा चाहिए, क्योंकि अगर हमको शिक्षा नहीं मिलेगी तो हम रोजगार नहीं ले सकते। हमारे पास अगर स्किल होगी तो ही हम रोजगार ले सकते हैं, क्योंकि हमारे देश, हमारे राज्य के युवाओं में टैलेंट की कमी नहीं है। बचपन से एक बच्चा खिलाड़ी की तरह मेहनत करता है, मजदूर की तरह मेहनत करता है, खेतों में मेहनत करता है, तो मेहनत करना बिहार के लोग जानते हैं, लेकिन उनको वो प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है, वो रास्ता नहीं मिल पाता है, वो सहयोग नहीं मिल पाता है।
एक छोटा सा सवाल और, जब आप कहते हो कि मुद्दों की बात है, मुद्दे आपने बखूबी बताए, आप लोग तो बात करते हो, हम लोग खूब चुनावों में घूम रहे हैं, लोग मुद्दों की बात कर रहे हैं, पर क्या नेता मुद्दे की बात कर रहा है?
जी। बिल्कुल नहीं। नेता हमारे जो अभी मैं यहाँ के जो स्थानीय सांसद हैं, मैं बताना चाहता हूँ कि जब कोरोना में हमारे इस जिले के लोग मर रहे थे तो वहाँ पे उनकी घरों पे, उनके अपार्टमेंट पे एम्बुलेंस सर रही थी।
ऐसी स्थिति रही है। आज वो हमसे वोट की अपील करते हैं। पूरे दस साल वो सांसद रहे, हमारे घर से बीस वोट हमने उनको दिए थे, लेकिन एक बार हम उनको देख नहीं पाए, ऐसे हमारे सांसद है। तो उनसे हम मुद्दों की क्या अपील करेंगे? वो हमारी बातों को क्या उठाएंगे संसद में जब वो हमारी प्रॉब्लम्स को नहीं समझेंगे, जब वो हमारी मुद्दों को नहीं जानेंगे तो वो कैसे हमारी बातों को रखेंगे संसद में? वो हमसे मिलने आए, हमारे पास उतरे, तब देखेंगे कि हमारी दिक्कतें क्या है, हमारी मुद्दा क्या है। हम इस बार अपने यहाँ से ये आश्वस्त करना चाहते हैं कि बिल्कुल भी हम उनकी राजनीति को, उनके जो काम है, उनका जो तरीका है, उनको सपोर्ट नहीं करते हैं। और इस बार हम लोग बदलाव की राजनीति चाहते हैं, हम बिल्कुल बदलाव का साथ देंगे। इस बार हम निर्दलियों को सपोर्ट करेंगे।
निर्दलीय को सपोर्ट करेंगे। बिहार की एक खासियत और है, यहाँ श्याम खड़े हैं, श्याम बात कर रहे हैं, ये एक है। पीछे देखिए, अगर श्यामवीर जी दिखाएंगे तो उतने खड़े होकर सुनेंगे, कोई ये नहीं बताएगा ये सही बोला गलत बोला। इतना देर से आप बहुत ध्यान से सुने, सही बोले गलत बोले।
ये बिल्कुल सही बात बोले हैं, जो भी बोले हैं सत्य बात बोले हैं। और यहाँ छपरा की ये समस्या है, हमारे मतलब पूरे बिहार में 40 सांसदों का सीट है, 40 सांसदों में सबसे पढ़े लिखे छपरा के सांसद हैं राजीव प्रताप रूडी जी, जो चुनाव के समय ही केवल छपरा में दिखते हैं, उसके बाद बाकी दिन छपरा में उनको कोई चेहरा नहीं दिखता है। चाहे छपरा डूब जाए, धस जाए, मर जाए, उनको कोई फिक्र नहीं रहता है। अभी एक घंटा बारिश होता है पूरा छपरा दह जाता है, लेकिन हमारे सांसद महोदय कान पर जू नहीं रेंगता है। वो बरसाती मेढक की तरह केवल चुनाव में दिखते हैं सड़कों पे, बाकी दिन को कोई चेहरा तक नहीं दिखता है। यहाँ तक हम लोग, मेरा नाम घनश्याम प्रसाद हुआ।
क्या नाम हुआ जी आपका? अरे श्याम के बाद घनश्याम, बहुत सुंदर। अब एक बार बताइए घनश्याम जी कि अगर सांसद के साथ ये दिक्कत है फिर चुनाव कैसे जीत जाते हैं?
चुनाव लोग जो है गुमराह हो जाते हैं इसमें।
किन चीजों में?
जिस, जिस तरह, अ, 5 किलो राशन का बात हुआ, ये 5 किलो राशन जो है आदमी को अपाहिज बना रहा है, मानसिक अपाहिज बना रहा है। जनता को मात्र ज-, सरकार से 3 चीजें फ्री चाहिए, शिक्षा, चिकित्सा और न्याय। इसके अलावा कुछ भी फ्री नहीं चाहिए। क्या जनता उनसे मांगती है कि हमको 5 किलो राशन दीजिए? जनता तो सरकार से मांगती नहीं है, सरकार जबरदस्ती थोपती है, 5 किलो राशन दे रहे हैं। और अभी हमारे अमित शाह गृह मंत्री कह रहे हैं कि मैं 2029 तक दूंगा राशन 80 करोड़ लोगों को। इसका मतलब, उनका कहने का मतलब है वो 2029 तक भी भारत की हालात नहीं सुधरेगी।
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल।
उनका कहने का मतलब यही है।
तो एक बार बताइए, जिन लोगों को मुफ्त मिलता है फिर लोग ये भी बोलते हैं कि मुफ्त छीन लो या मुफ्त के नाम पर ही वोट हो जाता है, लोग मुद्दा समझ रहे हैं या सिर्फ बात कर रहे हैं इस बार?
अब की बार छपरा की जनता जग चुकी है, कोई भी बहकावे में न आएगी। जनता जग चुकी है, जनता को समझ में आ गया है कि हम लोग को छला जा रहा है और पूर्ण रूप से छपरा की जनता बदलाव की मूड में है और ये बदलाव होके रहेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।